अज असी सिखां दे पंजवें गुरु शिरी गुरु अर्जन देव जी दे जीवन बारे अते ओना दी शहादत बारे जानकारी प्रापत करांगे शिरी गुरु अर्जन देव जी दाजनम कदों हुए 15 अप्रेल 1538 इस्वी विच शिरी गुरु अर्जन देव जी दाजनम कित्थे हुए गोइंदवाल साहिब विखे शिरी गुरु अर्जन देव जी दे पिता जी दाजनम की नाम सी शिरी गुरु रामदास जी जो के चोथे गुरु सन शिरी गुरु अर्जन देव जी दे माता जी दाजनम की नाम सी बिब्बी पामी जी शिरी गुरु अमरदास जी शिरी गुरु अर्जन देव जी दे की लग देशन शिरी गुरु अर्जन देव जी दे जनम समे शिरी गुरु अमरदास जी ने की पविक बाणी कित्ती मेरा एदोता बाणी दा बोथा होवेगा शिरी गुरु अर्जन देव जी दे पत्नी दा की नाम सी शिरी मती गंगा देवी शिरी गुरु अर्जन देव जी दे पुत्तर दा की नाम सी हर गोविन्द जी हर गोविन्द जी दा जनम कदों हुया 1595 एश्वी वेच शिरी गुरु अर्जन देव जी नू गुरु गद्धी कदों प्रापत होई 1581 एश्वी वेच शिरी गुरु अर्जन देव जी दे किन्ने प्रापासन अर्जन देव जी दे दो प्रापासन प्रिथी चंद अते महादेव प्रिथी चंद कौन सी शिरी गुरु अर्जन देव जी दा वड़ाप्रा प्रिथी चंद ने केडा संपरदाई चलाया मीना संपरदाई नक्षबंदी लहरदी स्थापना कित्थे कित्थी गई सरहिंद विखे नक्षबंदी लहरदा नेता कौन सी शेख अहमद सरहंदी चंदू शा कौन सी चंदू शा लहोरदा दिवान सी हर मंदर तो की पाव है इश्वरदा मंदिल हर मंदर साहिब दी स्थापना कित्थे कित्थी गई श्री अमरिचर साहिब विखे हर मंदर साहिब दी स्थापना केड़े स्रोवर विचकार कित्थी गई है अमरिच श्रोवर देविचकार हर मंदर साहिब दी नी कदों रखी गई तेरा जनवरी पंदरा सो अठासी इस्थी विच श्री गुरू अरजन देव जी ने हर मंदर साहिब दी नी किस तों रखवाई हर मंदर साहिब दे किन्ने दर्वाजे रखवाए गए चार दर्वाजे हर मंदर साहिब दे निर्माण दा कारज कदों पूरा होया सोडा सो एक इस्थी विच तरं तारं साहिब दी स्थापना किस ने किती शिरी गुरू अर्जन देव जी ने तरं तारं साहिब दी स्थापना कदों किती गई पंद्रा सो नब्बे इस्थी विच शिरी गुरू अर्जन देव जी द्वारा स्थापित किते किसे दो शेहरां दे नाम दसो कर्तारपूर तरं तारं अते हर गोबिंदपूर कर्तारपूर साहिब केडे जिले विच स्थित है कर्तारपूर्दा की अर्थ है इश्वर्दा नगर कर्तारपूर साहिब विखे केडा स्रोवर बनाया गया गंग सब स्रोवर शिरी गुरू अर्जन देव जी ने हर गोबिंदपूर दीस थापना क्यों किती हर गोबिंद जी दे जनम दी खुशी विच हर गोबिंद पूर दीस थापना क्यों किती गई पंदरा सोप चानमे इस्वी विच शिरी गुरू अर्जन देव जी ने बावली दा निर्मान किती करवाया दब्बी बजार लाहोर विखे मसंद प्रथा दीस थापना किस ने किती शिरी गुरू रांदास जी ने मसंद प्रथा दा असल विकास किस दे समय हुया शिरी गुरू अर्जन देव जी दे समय मसंद केड़ी पाशादा शब्द है फार्सी पाशादा मसंद शब्द तों की पाव है उच्चा स्थान आजगरंथ साहिब्दा संकलन किस ने करवाया शिरी गुरू अर्जन देव जी ने आजगरंथ साहिब्दा संकलन कित्थे कित्था गया आजगरंथ साहिब्दा संकलन किरे स्रोवर्दे कंधे ते कित्था गया रामसर स्रोवर्दे कंधे आजगरंथ साहिब्द वेच बानी नू लिखन दा कारल किस द्वारा कित्था गया पाई गुर्दास जी द्वारा आजगरंथ साहिब्दा संकलन केडे साल अरंब कित्था गया सोड़ा सो एक इस्री वेच आजगरंथ साहिब्दा संकलन केडे साल संपूरन होया सोड़ा सो चार इस्री वेच आजगरंथ साहिब्दा परकाश हर बंदर साहिब्द वेखे कडों कित्था गया सोड़ा अगस्त सोड़ा सो चार इस्री वेच आजगरंथ साहिब्दे किन्ने अंग हन आजगरंथ साहिब्द वेच बाणी नू किन्ने रागां वेच दर्ज कित्था गया है इकत्ती रागां वेच आजगरंथ साहिब्द केड़ी लिप्पी वेच लिखिया गया है गुरु मुखी लिप्पी वेच आजगरंथ साहिब्द वेच अरामब्द वेच किन्ने गुरु सहबाना दी बाणी दर्ज सी पहले पंज गुरु सहबान दी गुरु गोबिंद सिंग जी देशने आजगरंथ साहिब्द वेच केड़ी गुरु साहिब्द दी बाणी शामिल किती गई शिरी गुरु तेग बहादर जी दी बाणी शिरी गुरु गोबिंद सिंग जी ने आजगरंथ साहिब्द नू केड़ा दर्जा दिता शिरी गुरु गरंथ साहिब्द जी दा आजगरंथ साहिब्द वेच सब तों वध शब्द केड़े गुरु साहिब्द दे हन 2266 शिरी गुरु अर्जन देर जी दे शिरी गुरु अर्जन देर जी नू कदों शहीद कित्ता ग्या ती मई 1666 इस्वी वेच शिरी गुरु अर्जन देर जी नू केड़े मुगल बाद्षा ने शहीद करवाया जहांगीर ने जहांगीर कदों गद्दी ते बैठा सोड़ा सो पंज इस्वी वेच जहांगीर दी आतम कथादा की नाम है तुझके जहांगीरी मसंद शब्द केड़े फार्सी शब्द तों बढ़या है मसंद जिस्तों पाव है उच्चा सथान उमीद है तुहानू शिरी गुरू अर्जन देजी दे जीवन बारे अते ओना दे सिक तरम विच दित्ते योगदान बारे जानकारी प्रापत हो गई है जानकारी प्रापत है